Welcome to Oliveboard. इस सेशन के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ December 2020 का, December 2020 का हम banking current affairs डिस्कस करने वाले हैं। Part 4 में आपके सामने ले आया हूं। जल्द ही आपको मंथली रिवीजन इस मंथ की मिल जाएगी, तो वीडियो देखने के बाद डिसाइड कर लीजिएगा सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना है कि नहीं दबाना। Punjab and Maharashtra cooperative bank, सबके कान खड़े हो जाते हैं ये नाम सुनते ही। क्यों? क्योंकि ये काफ़ी न्यूज़ में रहा था और इसके बाद ही काफ़ी कड़े कदम उठाए गए हैं कोऑपरेटिव बैंक्स की निगरानी के लिए आरबीआई के द्वारा। तो आरबीआई ने जो इंस्ट्रक्शंस थी पहले आरबीआई की, जो रिस्ट्रिक्शंस थी, अगर मैं ऐसे बात करें कि रिस्ट्रिक्शंस थी कि इतना ही पैसा निकलवा पाएंगे ये वो, तो उस चीज़ पे हम नहीं जाएंगे कि कितना पैसे की बात की गई है, क्योंकि अलग-अलग टाइम पे रिस्ट्रिक्शंस चेंज होती रहती है। लेकिन हाँ, पूछा जा सकता है कि कौन से बैंक के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी जो न्यूज़ में था, तो वो 3 महीने के लिए और बढ़ा दी गई है। 31 मार्च 2021 तक लिमिट लगा दी गई है कि आप इतना ही पैसा निकाल पाएंगे by any means. The bank has also received 4 expression of interest for its revival. इसके बैंक के रिवाइवल के लिए 4 interest of expression of interest मिले हैं कि हम इसको रिवाइव लेके सर्वाइव करवा सकते हैं, रिवाइवल करवा सकते हैं इसका। टू एग्जामिन देम, उनको एग्जामिन करने के लिए बैंक को थोड़े और टाइम की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए इसे बढ़ाया गया है टाइमिंग को। These proposal will be examined by bank with regard to their viability and feasibility taking into account the best interest of the depositor. RBI allow करेगा उसी को जिसका एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में दम लगेगा। तो उसके लिए टाइम चाहिए बैंक को कि देखेगा कि वायबिलिटी क्या है, फिजिबिलिटी क्या है, किसको ऐसा मौका दिया जाना चाहिए। ये डिपॉजिटर्स को हित में देख के ही परमिशन दी जाएगी। Online platform infinite India ICICI bank ने लॉन्च किया है ये। तो सबसे पहले पूछा जा सकता है ये इनफाइनाइट इंडिया किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। ये लॉन्च किस चीज़ के लिए किया गया है, तो ये फॉरेन कंपनीज को सपोर्ट करने के लिए, to support foreign companies to establish and expand business in India. Business India के अंदर बढ़ाने के लिए इनफाइनाइट इंडिया नाम का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। The one-stop portal will offer banking solution as well as value-added services, VAS. Value-added services such as incorporation of a business entity, corporate filings, licenses, registrations, HR services, compliances, taxations, among other. तो सब चीज़ की सुविधाएं दी जाएगी इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। Baroda military salary package, bank of Baroda ने साइन किया है मिलिट्री पैकेज। मिलिट्री पैकेज में अब देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एमओयू क्या होता है। जब एक एंटिटी दूसरे एंटिटी के साथ हाथ मिलाती है, ठीक है, तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है उन दोनों के बीच में, उसे बोला जाता है एमओयू। ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि एमओयू क्या होता है। एमओयू एक तरीके का एग्रीमेंट होता है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग।
बैंक ऑफ बड़ौदा ने साइन किया है किसके साथ? इंडियन नेवी के साथ। इंडियन नेवी के साथ किया गया है, इंडियन कोस्टल गार्ड के साथ किया गया है, under which the bank would offer customized service देगा along with host of facilities to account holders. Account holders जो होंगे इंडियन नेवी और इंडियन कोस्ट गार्ड के, उनके लिए स्पेशल कस्टमाइज सर्विस देगा। It will also renew its existing MOU. Existing MOU जो है इंडियन आर्मी के साथ जो ऑफर करने की बात की गई है बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज, उसको रिन्यू करने की भी बात कही है। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए बड़ौदा जब कॉपी में नोट करेंगे आप तो आपको क्या करना है, Baroda plus military salary package. तो इससे आपको याद रह जाएगा कि बड़ौदा ने military salary, military salary package renew करने की बात कही थी और इंडियन नेवी और इंडियन कोस्ट गार्ड के साथ एक एमओयू साइन किया है। रिजर्व बैंक ने कैंसिल कर दिया लाइसेंस। किसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया? पिछली वीडियो में मैंने आपको करवाया था कि एक अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है केरला के अंदर, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई थी, कंप्लायंसेस की वजह से उसके ऊपर 50 लाख रुपए की पेनल्टी लगाई गई। जब आप बैंक में चले जाएंगे तो ऐसे पॉइंट लगा लगा के लिखेंगे। ठीक है, रिजर्व बैंक ने कैंसिल किया लाइसेंस, किसका लाइसेंस कैंसिल किया है ये बात आपको पता होनी चाहिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कैंसिल किया है banking licence issue to Subhadra local area bank LAB। ठीक है, लोकल एरिया बैंक कहाँ पे? कोल्हापुर महाराष्ट्र के अंदर जो है banking बिजनेस इंडिया के अंदर करने के लिए एक बार लाइसेंस जो था उसको कैंसिल कर दिया गया है। The Reserve Bank cancel the licence of Subhadra local area bank limited as, क्यों? क्योंकि it has breached minimum net worth requirement for two quarters. दो क्वार्टर तक ये मेंटेन नहीं कर पाया फाइनेंशियल ईयर 2019-20 के अंदर ब्रीच किया गया इसके द्वारा, बैंक के द्वारा, सुभद्रा लोकल एरिया बैंक के द्वारा। ये आपको पता होना चाहिए कि कौन से बैंक का लाइसेंस कैंसिल किया गया। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये आरबीआई की कि पीएमसी के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस को 3 महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। दूसरी बात यह कि आईसीआईसीआई ने इनफाइनाइट इंडिया जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसको किया है। ठीक है, और एक एमओयू वाला था वो भी आप देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं मेन जो banking टर्म आपको मैं हर वीडियो के अंदर करवाता हूँ, ACH, automated clearing house. वैसे NACS देखने को मिलेगा आपको, नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस, तो ये ना, इसको बोलते हैं नाच। ठीक है, नाचने वाला नाच नहीं, ये नाच है, national automated clearing house. This is nationwide electronic clearing house that monitors and manages the process of check and fund clearance between banks. In simple words, when you deposit a check issued on a different bank into your bank account, the ACH manages the clearing process. AC नाच जो है, CTS आपने नाम सुना होगा, ठीक है, उसके थ्रू ही आपका क्लियरिंग में चेक लगता है। For further being electronic, it reduces manual work. Manual work ही बचता है। पहले क्या होता था कि मान लीजिए एसबीआई का आपका अकाउंट है, किसी एचडीएफसी वाले ने आपको चेक काट के दे दिया। आपने क्या किया, आपने अपने बैंक में लगाया वो चेक। अब शाम को एक बैंक का कोई पर्सन जाएगा, वो अलग अलग बैंक के जितने भी चेक आए होंगे वो इकट्ठे लेके जाएगा, फिर वो सारे एक जगह इकट्ठे होंगे अलग अलग बैंक्स के जितने भी लोग आए हैं, फिर वो अपने अपने चेक छांटेंगे, अलग अलग करेंगे, अलग ढेरी बनाएंगे उसकी, फिर वो सबको बांटेंगे कि ये लो भाई ये इस बैंक का चेक है, वो सारे अपने अपने लेके आएंगे, फिर बैलेंस मिलाएंगे सब, ठीक है। तो टाइम बहुत कंज्यूम होता था। तो अब क्या है, आज की डेट में तीन दिन के अंदर अंदर बैंक में अकाउंट में आपके पैसा भी आ जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्कैन करके दूसरी जगह भेज दी जाती है, बैलेंस चेक कर लेता है, अगला साइन देख लेता है, फिर अलाउ कर देता है कि हाँ पैसे ले लीजिए चाहे आप मेरे से। ये कौन कहता है पैसे ले लीजिए मेरे से? जो एच डी एफ सी वाला बैंक है वो H D F C bank कहता है मेरे से ले लीजिए। एच डी एफ सी अपने खाते से दे देता है और अपने खाते में कहाँ से डालेगा, जिसने आपको चेक दिया उसके खाते को डेबिट करके आपके खाते को क्रेडिट कर दिया जाता है, ठीक है। तो ऑटोमेटेड अब सीधा आपके खाते को क्रेडिट नहीं करेगा, जिसने एच डी एफ सी वाले ने, मान लीजिए ये एच डी एफ सी वाले ने जो चेक दिया है उसका नाम एच डी एफ सी है, आपका नाम एस बी आई है, ठीक है। तो एच डी एफ सी वाले बंदे में से डेबिट करके एच डी एफ सी अपने खाते में डाल देगा और एस बी आई के खाते में डाल देगा और एस बी आई आपके खाते में डाल देगा। ऐसे बैंक का आपस में लेन देन होता है। ऑटोमेटेड टेलर मशीन, टेलर आपको पता होगा, जैसे कि क्लरिकल अगर आप ज्वाइन करते हैं तो उसे बोला जाता है टेलर, ठीक है। टेलर, वैसे टेलर हर कोई होता है, तो टेलर जो होता है जो वो टेलर जो ऑटोमेटिक हो तो वो मशीन होती है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एटीएम के फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, ऑटोमेटिक नहीं है, ऑटोमेटेड है। Before the computerization of banking process, account holders would visit the branch and fill a withdrawal slip और a self check. Go to teller counter, counter पे जाता है, फिर मनी निकालता है, अपने पैसे निकलवाता है। ऑटोमेटेड टेलर मशीन में क्या होगा, ये सारा बाहर की बाहर ब्रांच में जाए बिना ही आप कहीं पे भी कर सकते हैं। आप you can conduct transaction with your bank electronically using ATMs. आज की डेट में तो सीडीएम्स फिट होती हैं, एटीएम और सीडीएम का कॉम्बिनेशन मिलता है आपको, ठीक है। वो कौन सी सीडीएम क्या होता है, कैश डिपॉजिटिंग मशीन। आप कैश डालते हैं, अकाउंट नंबर डाल देते हैं, वो पैसा जमा हो जाता है, ठीक है। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिएगा ओरिजिनल ग्रुप को। Oliveboard is the new black, printable PDF आपको जल्दी ही जल्दी मिल जाएगी वहाँ पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, नहीं लगी तो डिसलाइक करके कमेंट कीजिएगा कि कहाँ आपको कमी लगी ताकि सुधारा जा सके। शेयर कीजिएगा अपने सीरियस दोस्तों के साथ जिन्हें जॉब की सख्त जरूरत है, जिनकी फैमिली को जॉब की सख्त जरूरत है। और इस बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, पिछली बार आप भूल गए थे। Thank you, thank you so much.